वैष्णो देवी यात्रा केवल र एक एक शून्य शून्य में कराने के नाम पर 25 महिलाओं से की साइबर ठगी। साइबर संघ साइबर क्राइम से लड़ें। अपने सोशल मीडिया हैंडल पर टाइप करें और पाएं साइबर क्राइम और उसके समाधान से जुड़ी हर जानकारी। अगर आपके पास साइबर क्राइम से जुड़ा कोई सवाल है या आप इससे जुड़ा कोई अनुभव शेयर करना चाहते हैं तो अपनी सोशल मीडिया पोस्ट में hashtag N B T cyber सुरक्षा टाइप करके शेयर करें। हम आपकी समस्याएं अखबार के माध्यम से उठाएंगे। विस नई दिल्ली। वैष्णो देवी की यात्रा महज 1100 रुपये में करवाने का झांसा देकर 25 महिलाओं से साइबर ठगी कर ली गई। आरोपी ने पच्चीस हजार रुपये एडवांस अपने खाते में ट्रांसफर करवा लिए। यात्रा के दिन के बारे में पूछा गया तो आरोपी टाल मटोल करने लगा। कुछ समय बाद उसका फोन ही बंद हो गया। जालसाजी का एहसास होने पर पीड़ितों ने शाहदरा जिला के दर्शन करवाते हैं। उन्होंने कॉल किया, साइबर थाने में मुकदमा दर्ज करवाया। पुलिस आरोपी की तलाश कर रही है। केसीआर और एक शख्स से 24 अन्य महिलाओं के साथ यात्रा पर चलने की बात कही। सभी आसपास की परिचित महिलाएं पर जाने के लिए तैयार हो गई। आरोपी ने यात्रा के रजिस्ट्रेशन के नाम पर हर एक महिला से एक एक हजार रुपये ऑनलाइन अपने खाते में मंगवा लिए। यात्रा की तारीख के बारे में पूछने पर वह बहाने बनाने लगा। कुछ समय बाद फोन ही बंद कर लिया। रुको, पहले सोचो। अनामिका शर्मा, 50, परिवार के साथ कृष्णा नगर इलाके में रहती हैं। उन्होंने पुलिस को बताया कि कुछ दिन पहले उनके फेसबुक मेसेंजर पर एक मैसेज आया। इसमें एक विज्ञापन के साथ फोन नंबर भी था। दावा किया गया था कि महज 1100 रुपये में वैष्णो देवी और दरबार साहिब सोशल मीडिया के विज्ञापन की जांच परख करें, किसी सस्ते ट्र पैकेज पर जल्दी भरोसा न करें, ऑफर देने वाली कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड खंगालें, पूरी तरह आश्वस्त होने पर ही पैसा ट्रांसफर करें, हासों के निवेश पर एक हजार ठग लिए 10.35 लाख। विस नई दिल्ली। आउटर जिला साइकर पुलिस ने पच्चीस हजार रुपये में ठगों को अपना बैंक अकाउंट बेचने वाले डीयू स्टूडेंट को गिरफ्तार किया है। आरोपी जंगपुरा निवासी आदिल के के उन्नीस के खाते में दो दिन के भीतर बासठ लाख रुपये जमा करवाए गए। वह दयाल सिंह कॉलेज में सेकंड ईयर का स्टूडेंट है। पुलिस गैंग के सरगना की तलाश कर रही है, जो पीड़िता को एक बेवसाइट में निवेश करने पर ज्यादा रिटर्न करने का झांसा देकर ठगी करते थे। एक लड़की से दस लाख पैंतीस हजार की ठगी की थी। डीसीपी आउटर हरेंद्र सिंह ने बताया कि पश्चिम विह्र निवासी महक वर्मा ने सौ रुपये इन्वेस्ट करने पर एक हजार रुपये मिलने के सोशल मीडिया में आए एक मैसेज जरिए इस गिरोह के जाल में फंसी। एक W W W dot Blackstone web dot com के जरिए उनसे 10.35 लाख ठगे।